नमस्कार, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और Model Paper की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए ukpsc, uksssc दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट Model Paper हम डिस्कस कर रहे हैं उत्तराखंड के सारे ही एग्जाम्स के लिए। तो यहाँ पर आपको 100 एमसीक्यूज मिलेंगे, आप अटेम्प्ट करिएगा कितने मार्क्स आप ले आते हैं। तो आने वाले जो भी एग्जाम्स हैं, चाहे वो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का हो या फिर आर ओ ए आर ओ का होने वाला है, तो अभी काफ़ी सारी विज्ञप्तियाँ भी निकली हैं, VDO VPDO के भी एग्ज़ाम होंगे, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। इससे रिलेटेड अगर आपने पहले के Model Paper नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देखिए, uksssc ukpsc Model Paper करके प्लेलिस्ट है, वहाँ पर हमने सारे पेपर अपलोड किए हैं। और यह पेपर आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं क्योंकि यह दृष्टि की ऑथेंटिक बुक से ये पेपर हम कम कवर करवा रहे हैं। तो शुरू कर लेते हैं आज का पेपर। पहला प्रश्न देखिए स्क्रीन पर, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला राज्य है। तो सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि वाला राज्य इनमें से जो है ऑप्शन नंबर सी मेघालय है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। दर्रे दिए गए हैं और उनसे संबंधित राज्य के नाम है, तो बताना है कि कौन सा दर्रा जो है सही सुमेलित नहीं है। काराकोरम जम्मू कश्मीर, सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश सही है, नाथुला सिक्किम में है और नीति दर्रा जो है ये आपका उत्तराखंड में है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड पर्वत निम्नलिखित पर्वत चोटियों का कौन सा क्रम पूर्व से पश्चिम की ओर क्रमबद्ध है। पूर्व से पश्चिम की ओर क्रमबद्ध बताना है। तो यहाँ पर देखिए, नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश में हो गया, कंचनजंगा सिक्किम में हो गया, मकालू जो है नेपाल में हो गया और एवरेस्ट भी नेपाल। तो पश्चिम से पूर्व की ओर यही क्रम है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है? नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी का नाम हमें बताना है। सही उत्तर है डोडा बेटा जो है नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है। अगला देखिए, बद्रीनाथ उत्तराखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो यह आसान सा प्रश्न हो गया, बद्रीनाथ का जिला बताना है, कौन से जिले में बद्रीनाथ है। तो चमोली जिले में है बद्रीनाथ। आप अटेम्प्ट करिए और बताइए कि कितने मार्क्स आप 100 में से ले आते हैं। उत्तराखंड राज्य का सबसे छोटा जिला कौन सा है? सबसे छोटा जिला बताना है। सही उत्तर हो गया चंपावत, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम स्थान है। अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम स्थान बताना है, तो अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम स्थान हो गया रुद्रप्रयाग, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। कुल्लू और कांगड़ा की घाटियां अवस्थित हैं। कुल्लू और कांगड़ा की घाटी कहाँ पर अवस्थित हैं? तो ये जो हैं महान हिमालय यानी ग्रेटर हिमालय और लघु हिमालय, बृहद हिमालय व लघु हिमालय के मध्य स्थित है कुल्लू कांगड़ा की घाटियाँ। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित जिलों को जनघनत्व के आधार पर घटते क्रम में लिखिए। तो घटते क्रम में लिखना है, तो सबसे एक तरह से सबसे पहले आपका हरिद्वार आ जाएगा, सबसे ज़्यादा जनघनत्व है, फिर आ जाएगा आपका उधम सिंह नगर और फिर आएगा आपका देहरादून और लास्ट में आएगा अल्मोड़ा, यानी एक तीन दो चार, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो देश की कुल जनसंख्या का 0.83 प्रतिशत है उत्तराखंड की जनसंख्या। देश के सभी राज्यों में नगरीकरण में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? नगरीकरण में उत्तराखंड का स्थान है बीसवां, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, नागार्जुन सागर परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये नागार्जुन सागर जो है कृष्णा नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है? तो एस्चुरी यानी जो नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, इनमें से कुछ नदियां हैं जो एस्चुरी बनाती हैं। तो पश्चिम वाहिनी जो नदियां हैं जो पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं वो अधिकतर एस्चुरी बनाती हैं। तो सही उत्तर इनमें से है Narmada, option number C, Narmada जो है एस्चुरी बनाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड की कौन सी जनजाति स्वयं को पांडवों का पूर्वज मानती है? तो पांडवों का पूर्वज मानती है एक तरह से जौनसारी, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड के जनमानस पर सर्वाधिक प्रभाव किस संप्रदाय का पड़ा है? जनमानस जो हमारा है उस पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है आपका शैव और शाक्त संप्रदाय का। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन लोकगीत नहीं है? जागर लोकगीत है, पवाड़ा, झुमेलो, नागरजा। तो इनमें से कौन सा लोकगीत नहीं है? तो नागरजा इनमें से जो है लोकगीत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन वीर गाथा है? वीर गाथा बताना है, इनमें से वीर गाथा कौन है? भड़ौ जो है वो वीर गाथा होता है उत्तराखंड के। और ये गढ़वाली Hindi, गढ़वाली साहित्य जो है, कुमाऊनी और गढ़वाली साहित्य जो है उसमें हमने डिस्कस किया है। थ्योरी सेक्शन मैंने दो वीडियोज़ लिए हैं, गढ़वाल का साहित्य यानी गढ़वाली भाषा का जो साहित्य है उसमें ये सारी चीज़ें कवर की गई हैं। अगला देखिए, उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित उखीमठ किस भगवान की शीतकालीन पूजा स्थली है? तो उखीमठ पूजा स्थली है भगवान शिव की, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है इसका। उत्तराखंड की जाड़ जनजाति की भाषा कहलाती है, तो उनकी भाषा को रोम्बा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, राजा पुरुरवा किस वंश से संबंधित माने जाते हैं? तो ये राजा संबंधित हैं चंद्रवंश से, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर। अब इस प्रश्न में देखिए यहाँ पर दो सूचियां दी गई हैं, उनको मिलाना है, स्थानों को मिलाना है जगह से, तो कौन सी जगह कहाँ पर स्थित है और नीचे को कूट दिए गए हैं उनसे हमें सही उत्तर चुनना है। तो वन संग्रहालय, जैसे कि आपको पता ही है, वन संग्रहालय बताना, वन संग्रहालय आपका देहरादून में हो गया। लोक संस्कृति संग्रहालय आपका भीमताल में है। Institute of Himalayan environmental research and education ये आपका अल्मोड़ा में हो गया और मौलाराम चित्र संग्रहालय आपका श्रीनगर में हो गया। तो यानी आपका जो कूट हो जाएगा पहले का थ्री हो गया, थ्री टू वन और फोर, तो ये किस में है ये आपको देखने हैं। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा option number D three two one four. अगला देखिए, निम्न में से कौन राजा फतेह शाह का दरबारी कवि था? फतेह शाह का दरबारी कवि जो था वो मतीराम था, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नालंदा अभिलेख के बंगा अभिलेख में बंगाल के किस पाल शासक द्वारा गढ़वाल पर आक्रमण करने की चर्चा है?
करने वाले जो शासक हैं वो धर्मपाल थे, ऑप्शन नंबर ए, और नालंदा अभिलेख में इनकी चर्चा है। परमार वंश के किस शासक ने दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह को आश्रय दिया था? तो ये दिया था पृथ्वीपति शाह ने, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है किसका। उत्तराखंड में टोंस और यमुना के संगम पर स्थित कालसी अभिलेख किस भाषा में है? तो कालसी अभिलेख की भाषा जो है प्राकृत है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। किस राजवंश के शासनकाल में उत्तराखंड में आदिगुरु शंकराचार्य का आगमन हुआ था? आदिगुरु शंकराचार्य का आगमन कार्तिकेयपुर राजवंश के शासनकाल में हुआ था। मंदिरों को प्रदत्त भूमि को कहा जाता है, तो मंदिरों को प्रदत्त भूमि को गूंठ भूमि कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। मेम्बायर्स ऑफ देहरादून के लेखक कौन थे? तो मेम्बायर्स मेम्बायर्स ऑफ देहरादून ये इसके लेखक जो हैं वो जी विलियम्स हैं, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड शासन की वंदे मातरम योजना का संबंध किससे है? तो वंदे मातरम संबंध योजना जो है ये गर्भवती महिलाओं से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार प्रचलित भावों पर 2022-23 में सकल घरेलू उत्पाद आंका गया, यह आंका गया है 236.65 लाख करोड़ रुपए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अब ये बताना है कि इनमें से सही सुमेलित कौन सा युग्म नहीं है। भारत का एडिनबरा रानीखेत नहीं है, ये गलत सुमेलित है। हिमालय की द्वारिका द्वाराहाट, बालाना कौशानी, छोटा कश्मीर पिथौरागढ़, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। तेलंगाना राज्य बन जाने के बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड भारतीय राज्यों में किस स्थान पर है? तो भारतीय राज्यों में 19वें स्थान पर है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार देश के राज्यों में लिंगानुपात के मामले में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? लिंगानुपात में उत्तराखंड का स्थान है तेरहवां, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार देश के राज्यों में लिंगानुपात, तो ये क्वेश्चन हो चुका है। नेपाली शासक अशोक चल ने कब कुमाऊं को अपने अधीन किया था? अशोक चल ने अधीन किया था ग्यारह सौ इक्यानवे में, ऑप्शन नंबर ए है। वर्तमान रुद्रपुर नगर किस चंद शासक ने बसाया था? तो रुद्रपुर नगर को बसाया था रुद्रचंद ने, ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड में सर्वाधिक एवं न्यूनतम नगरीय जनसंख्या 2011 जनगणना वाले जनपद हैं, तो सर्वाधिक और न्यूनतम नगरीय जनसंख्या बतानी है, तो सर्वाधिक हो गया देहरादून और न्यूनतम हो गई बागेश्वर। भारत के प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना रुड़की में हुई थी, ईयर बताना है कौन से ईयर में हुई थी? अठारह सौ सैंतालीस में हुई थी। अगला देखिए, उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री थे, तो प्रथम मुख्यमंत्री आसान सा प्रश्न हो गया, नित्यानंद स्वामी। देखिए, उत्तराखंड में ग्राम सभा की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? ग्राम सभा की स्थापना जो है राज्य सरकार के द्वारा की जाती है। उत्तराखंड की पंचायतों में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? तो पंचायत में महिलाओं का आरक्षण जो है पचास प्रतिशत है। अगला देखिए, ब्रिटिश गढ़वाल में पहला राजनीतिक सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो पहला राजनीतिक सम्मेलन दुगड्डा में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड में पंचायत व्यवस्था का त्रिस्तरीय स्वरूप लागू किया गया, यानी कब से लागू किया गया? सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ से, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, उत्तराखंड में अटल आयुष्मान उत्तराखंड योजना कब लागू की गई? अटल आयुष्मान उत्तराखंड योजना लागू की गई 2018 में, ऑप्शन नंबर डी।
डेयरी शोध एवं विकास संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? डेयरी शोध और विकास संस्थान की स्थापना नैनीताल में की गई है, ऑप्शन नंबर बी। गढ़वाल मंडल का मुख्यालय है, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय जो है ये पौड़ी गढ़वाल में है, ऑप्शन नंबर सी। कुमाऊं मंडल के मुख्यालय की स्थापना कब की गई? कुमाऊं मंडल के मुख्यालय की स्थापना हुई थी अठारह सौ चौवन में, ऑप्शन नंबर ए। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों की आबादी वाला जिला है, तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां जो है उधम सिंह नगर में हो गई, ऑप्शन नंबर सी। पानी राखो आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? पानी राखो आंदोलन बताना है, ये शुरू हुआ था पौड़ी के ऊपरखाल जो गांव था उधर। अगला देखिए, उत्तराखंड में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला है, तो सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल वाला जिला इनमें से उत्तरकाशी हो गया, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, उत्तराखंड में संगमरमर का पर्याप्त भंडार मुख्य रूप से पाया जाता है। संगमरमर का पर्याप्त भंडार पाया जाता है मसूरी में, option number A. Drugs composite research unit Uttarakhand में किस स्थान पर है? इंपॉर्टेंट है ड्रग्स कंपोजिट रिसर्च यूनिट, ये है आपका रानीखेत में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड की औसत साक्षरता दर कितनी थी? उत्तराखंड की औसत साक्षरता दर थी 78.82 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। नमामि गंगे योजना के तहत राज्य को किस नदी को शामिल किया गया है? नमामि गंगे योजना के तहत कौन सी नदी को शामिल किया गया है? तो भागीरथी को भी, अलकनंदा भी और मंदाकिनी, यानी उपयुक्त सभी नदियों को। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आप लोगों को। नमामि गंगे योजना के तहत राज्य की भागीरथी, अलकनंदा, मंदाकिनी तीनों ही नदियों को शामिल किया गया है। सूची एक में दिए गए तथ्यों का मेल सूची दो में दिए गए स्थानों से कीजिए और सही कोड का उत्तर चुनना है आपको सही। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक तरफ सूची में जिलों के नाम दिए गए हैं और एक तरफ दिया गया है कि कौन किस में आगे है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अधिकतम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला जो है ये आपका देहरादून हो गया, यानी पहले का चार हो गया। सबसे कम जनघनत्व वाला जिला उत्तरकाशी हो गया, थ्री हो गया। और सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला और सबसे कम साक्षरता वाला, तो सबसे कम साक्षरता वाला आपका उधम सिंह नगर हो गया और सबसे अधिक लिंगानुपात अल्मोड़ा हो गया। फोर थ्री वन और टू, तो ये आपके सही कूट हो जाएंगे। फोर थ्री वन और टू किस में है? ऑप्शन नंबर बी में है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड में राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत है, तो राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत जो आपका वो क्या है? वाणिज्य कर है, ऑप्शन नंबर बी। उत्तराखंड राज्य में जायका परियोजना किसके सहयोग से चलाई जा रही है? जायका परियोजना चलाई जा रही है आपके जापान के सहयोग से, ऑप्शन नंबर सी। वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो बयानवे का पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरो में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि क्योंकि मिट्टी का तेल जो है पानी में तैरता है क्योंकि उसका घनत्व जो है पानी के घनत्व से कम होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला देखिए, एंडोस्कोप किस सिद्धांत पर आधारित होता है? एंडोस्कोप बताना है, यह आधारित होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। मनुष्य द्वारा निर्मित आनुवंशिक रूप से अभियंत्रित प्रथम जीवित जीव है, तो प्रथम जीवित जीव था आपका डॉली, ये एक भेड़ थी। तो मनुष्य द्वारा जो आनुवंशिक एक तरह से जेनेटिकल इंजीनियरिंग से पैदा की गई डॉली। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, तो एच सी एल जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसका प्रयोग किस में किया जाता है? तो क्लोरीन बनाने में, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक इंटरनेट प्रोटोकॉल का उदाहरण नहीं है? इनमें से इंटरनेट प्रोटोकॉल का उदाहरण कौन सा नहीं है? एच टी एम एल भी है, आई पी है, टेलनेट भी है, आई ओ टी नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है, ट्रांसफार्मर किस लिए प्रयुक्त होता है? तो ट्रांसफार्मर का प्रयोग होता है एसी वोल्टेज का उपचयन व अपचयन करने के लिए, यानी एक तरह से रिडॉक्स रिएक्शन यहाँ पर होती है एसी वोल्टेज के लिए, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन कीट भक्षी पौधा है? कीट भक्षी पौधा इनमें से बताना है, सही उत्तर हो जाएगा जो आपका घटपर्णी होता है, ये एक तरह से कीटों का भक्षण करता है, इसलिए इसे कीट भक्षी पौधा कहा जाता है। खसरा बीमारी का कारण है, खसरा बीमारी का कारण क्या है? सही उत्तर हो जाएगा वायरस के कारण होता है खसरा, option number A. Indian struggle के लेखक, इंडियन स्ट्रगल फेमस बुक है, कौन है इसके लेखक हैं? तो सही उत्तर है आपके Subhash Chandra Bose, option number B. अगला देखिए, शिक्षा पर सैडलर आयोग का गठन कब हुआ था? तो सैडलर आयोग का गठन हुआ था 1917 में। लीची का खाने योग्य भाग है, लीची का खाने योग्य भाग होता है एरिल, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस पादप हार्मोन का प्रमुख कार्य कोशिका विभाजन है? तो पादप हार्मोन दिए गए हैं, इनमें से जो आ, सेल डिवीजन के लिए मुख्य कार्य जिसका होता है उस हार्मोन का नाम बताना है। तो साइटोकाइनिन का प्रयोग होता है सेल डिवीजन के लिए, कोशिका विभाजन के लिए। बंग भंग आंदोलन का संबंध है, बंग भंग आंदोलन का संबंध है बंगाल विभाजन से, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था आपका इंदौर में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में हिंदी भाषा का युवा पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? युवा पुरस्कार की बात कर रहे हैं तो अतुल कुमार रॉय जो हैं इनको हिंदी भाषा का युवा पुरस्कार प्रदान किया गया। वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? तो वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं option number C Shaktikanta Das. अगला देखिए, federation of Indian chambers of commerce and industry का यानी फिक्की के अध्यक्ष बताने हैं कि वर्तमान अध्यक्ष फिक्की के कौन है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका सुब्रकांत पांडा जो हैं वो अभी फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष हैं। निम्न में से कौन पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं? तो ये तो क्वेश्चन कई बार रिपीट हो गया है, एन के सिंह जो हैं वो पंद्रहवें वित्तीय आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला देखिए, 2024 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी 2024 के ओलंपिक खेल कहाँ पर होंगे? तो ये फ्रांस में होंगे, ऑप्शन नंबर ए ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2024 का 109वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो 109वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का जो आयोजन ये लखनऊ में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
वर्ष 2023 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? 2023 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दलाई लामा को प्रदान किया गया, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो बालिका दिवस आपका 24 जनवरी को हो गया, ऑप्शन नंबर ए। हरित क्रांति के भारतीय जनक के रूप में किसे जाना जाता है? यानी भारत में हरित क्रांति के जनक एक तरह से बताना है तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हो गया, ऑप्शन नंबर बी। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो हैं बदरुद्दीन तैयब जी हो गए, ऑप्शन नंबर सी। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं, न्यायालय निम्न में से किस रिट के द्वारा किसी अधिकारी को कर्तव्य पालन करने का आदेश जारी कर सकता है? तो कौन सी रिट है जिसके द्वारा किसी अधिकारी को अपने कर्तव्य का अगर वो पालन नहीं कर रहा है तो उसके लिए आदेश जारी किया जाता है, उसको बोलते हैं परमादेश, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड जो सेबी है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो सेबी की स्थापना हुई थी आपका 1988 में, 12 अप्रैल 1988। देखिए, निम्न में से किस समिति की सिफारिशों के आधार पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया एम एल एम सिंघवी समिति के रिपोर्ट के आधार पर। 123वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो 123वां संविधान संशोधन, इससे क्वेश्चन काफ़ी बना है, तो सही उत्तर है पिछड़े वर्ग पर राष्ट्रीय आयोग को सशक्त बनाता है 123वां संविधान संशोधन। अगला देखिए, ग्यारहवीं अनुसूची निम्न किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई? तो ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी आपका तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन। अगला देखिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो इनकी नियुक्ति करता है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करता है। जीएसटी परिषद है, जीएसटी परिषद क्या है एक तरह से? तो केंद्र और राज्यों का संयुक्त मंच है जीएसटी परिषद। नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं, इसका जो इंडिया इंडेक्स है ये 2021 के मामले में प्रदर्शन में सबसे अग्रणी राज्य बताना है कि सबसे आगे कौन सा राज्य रहा है। सही उत्तर है इसका केरला, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल कहाँ स्थित है? दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल आपका ये जम्मू कश्मीर में है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, मानव विकास रिपोर्ट, तो ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। एचडीआई जो है 2021-22 के अनुसार मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? तो 21-22 में एचडीआई इंडेक्स में भारत का स्थान हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, वन थर्टी टू, एक सौ बत्तीसवां स्थान है, ऑप्शन नंबर सी इसमें सही उत्तर हो जाएगा। भारत का कौन सा राज्य मूंगफली के उत्पादन में अग्रणी है? तो मूंगफली के उत्पादन में अग्रणी राज्य इनमें से गुजरात हो गया, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा।
अर्थव्यवस्था की किस श्रेणी के अंतर्गत उत्पादन को बाजार तय करता है? कौन सी श्रेणी है जिसके अंतर्गत उत्पादन को बाजार तय करता है? सही उत्तर हो जाएगा पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है इसमें उत्पादन को जो है बाजार तय करता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिए, स्मार्ट सिटी मिशन शुरू किया गया था, तो जो स्मार्ट सिटी मिशन चल रहा है हमारे देश में, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो शुरुआत हो गई थी इसकी 2015 में। ऑप्शन नंबर 20 का सही उत्तर हो जाएगा। भारत में कोयले के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो कोयला में प्रथम स्थान है आपका छत्तीसगढ़ का। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, तेंदुलकर समिति द्वारा गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए किसे आधार बनाया गया? तो इन्होंने आधार बनाया था प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय, कि कितना कोई व्यक्ति जो है उपभोग में व्यय करता है, खर्च करता है। काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहते हैं, कपास की खेती के लिए अच्छी होती है। तो ए और बी दोनों इसका सही उत्तर हो जाएगा। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात है, तो एग्जैक्ट जो है भारत का लिंगानुपात जो है वो है नाइन फोर थ्री, नौ सौ तैंतालीस जो है भारत।